अस्सलाम वालेकुम, this is Usman Maqbool and you are watching The Blue Truth. बाईस अक्टूबर को दोहा से लंदन जाने वाली फ़्लाइट में कतर एयरवेज ने स्टारलिंक इन फ्लाइट कनेक्टिविटी से इक्विप्ड दुनिया का पहला Boeing triple seven plane operate किया। ये फ्लाइट किसी भी बोइंग प्लेन पर स्टारलिंक internet के लिए पहली एस टी सी यानी सप्लीमेंट्री टाइप सर्टिफिकेट हासिल करने वाली फ्लाइट की हैसियत रखती है। कतर एयरवेज मिडल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका में एयर पैसेंजर्स को स्टारलिंक की ultra high speed low latency in flight internet provide करने वाला पहला कैरियर है। कतर एयरवेज के मुताबिक इनका टारगेट है कि दो हज़ार पच्चीस में अपने पूरे फ्लीट के चौंसठ बोइंग ट्रिपल सेवन प्लेन्स को इस टेक्नोलॉजी से इक्विप्ड कर दिया जाए। स्टारलिंक की सर्विस का इस्तेमाल कतर एयरवेज के तमाम पैसेंजर्स के लिए फ्री है। कतर एयरवेज ग्रुप के सी ई ओ इंजीनियर बदर मोहम्मद अलमीर ने इस आगाज़ के बारे में कहा कि स्टारलिंक की रिलायबल और कांस्टेंट internet सप्लाई के ज़रिए हम लोगों को इन चीज़ों से कनेक्ट कर रहे हैं जो वो सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं। यहाँ तक कि पैंतीस हज़ार फीट की बुलंदी पर हम सफ़र को यादगार बना रहे हैं। स्टारलिंक दुनिया भर में कहीं भी internet की एक्सेस प्रोवाइड करता है, जिसमें दुनिया के वो एरियाज जहां internet डेटा कनेक्शन या वाईफाई सिग्नल्स के जरिए पहुंचने के काबिल नहीं, जैसे कि समंदर और प्लेनेट अर्थ के अनइनहैबिटेड हिस्से जहां कोई टेक्नोलॉजी मुयस्सर नहीं। सी ई ओ स्पेसएक्स एलॉन मस्क का कहना है कि वक्त के साथ आपको पता चलेगा ये हमेशा बेहतर होता जाएगा। कतर एयरवेज ग्रुप के सी ई ओ इंजीनियर बदर मोहम्मद अलमीर ने एयरलाइन की पहली स्टारलिंक फ्लाइट के दौरान एलॉन मस्क को वीडियो कॉल भी की।